नमस्कार साथियों, स्वागत आपका टीचेस एजुकेशन कॉर्णल चैनल पर आप सभी शिशक साथियों ने कॉर्णा काल की अवधी में बंद रही स्कूल की समय का खास उरक्षा बत्ता सभी बच्चों को प्रेणा पोर्टल के माद्यम से तीन चर्णों में बार दिया था अब उसी के करम में उत्तर परदेश के विशेश सचिव महोदे के आदेशा नुसार चौते चरण का खास सुरक्षा भत्ता भी विधार्थे को प्रेणा पोर्टल के माद्यम से देना होगा आज की वीडियो में हम इसी आदेश की पूरी चानकारी देखेंगे इसलिए वीडियो को पुरा देखेंगा आप सभी ने तीनों चरणों क्रमशय पहला चरण अपरैल से जून 76 दिन, दूसर चरण जुलाई से अगस 49 दिन, तीसर चरण सितंबर से फरवरी 124 दिन उच्च परात्मिक और 138 दिन परात्मिक हेतू खास सुरक्षा भत्ता एमाँ परिवर्दन लागत की धनराशी भी बच्चों को प्रेणा पोटल के माद्रम से उपलप्त कराई है अब चौते चरण दिनांग 24 मार्च से 31 अगस 2021 तक कुल 94 विधाले दिवस हेतू खास सुरक्षा भत्ता उपलप्त कराया जाएगा चूंकी दिनांग 10 परिवरी 2021 से उच्च परात्नि विधाले एमाँ एक मार्च 2021 से परात्नि विधाले उमें शेक्ष्णिक कारणे प्रारम कराया गया था जो दिनांग 23 मार्च 2021 तर संचालित रहा उग्त अबदी हेतू चात्रों को विधाले में गरम पका पकाया मद्यार भोजन वित्रित किया गया है पुने कोविड-19 के कारण दिनांग 24 मार्च 2021 से विधाले बंद करने पड़े इसलिए दिनांग 24 मार्च से 31 अगत 2021 तक कुल 94 दिवसेतू उच्च परात्मिक स्थर के छात्रों को कुल खादान 14 किलो 100 ग्राम थता परात्मिक स्थर के छात्रों को कुल खादान 9 किलो 400 ग्राम प्रति छात्र उपलब्द कराया जाएगा अब आप सभी शिक्षक साथियों को प्राधिकार पत्र के द्वारा कोटेदार के माद्यम से सभी बच्चों को राशन उपलब्द कराना होगा जैसे आपने पहले उपलब्द कराया था अभी इस आदेश में मेरे हिसाब से कुछ बदलाव होने चाहिए क्योंकि उच्च परात्र विद्धाले दिनांग 24 अगत 2021 से खुल गए हैं तो उन्हें 23 अगत 2021 तक का एक खादान प्राप्त होना चाहिए और अभी इसी आदेश में कनवर्जन कोस का भी जिक्र नहीं किया गया है जो हमें प्रेणा पोटल पर सभी बच्चों के कॉलम में फिल करके अपलोड करनी होगी इसलिए अभी विस्तित आदेश आने का वेट करते हैं विश्वत आदेश आने पर आप सभी शिक्षक साथियों को अफगत करा दिया जाएगा और प्रेड़ा पोटल पर कैसे दाटा अपलोड करना है उसके बारे में भी पूरी जानकरी दी जाएगी इसलिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजेगा साथियों आज की वीडियो में इतना ही वीडियो हेलप लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भोलें जैहन